Hello student, good afternoon. Myself Vijay Kumar Yadu from Bharati College of Engineering and Technology, Durg. आज के इस लेक्चर में हम लोग front axle and its types के बारे में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं Front Axle क्या होता है और उसके कौन-कौन से कंपोनेंट्स होते हैं। तो जो Front Axle होते हैं वो मेनली क्या करते हैं, हमारा जो व्हीकल होते हैं, ठीक है, एक्सल जो दोनों एक्सल होते हैं हमारे क्या करते हैं, जो व्हीकल के लोड को कैरी करने के काम करते हैं, rear axle and front axle. अब Front Axle जनरली क्या होता है, आ, आपका जो होता है डेड होता है, लेकिन क्या होता है जैसे आ, कुछ जो व्हीकल्स है पर्टिकुलर उसमें क्या लाइव एक्सल्स भी होते हैं Front Axle. तो जो Front Axle है वहाँ पे क्या होता है, जो व्हीकल का जो फ्रंटल एरिया का जो वेट है वो क्या होता है वहाँ पे वो आ, उसमें कैरी करता है वो। साथ ही साथ क्या करता है, जो Front Axle है उसमें क्या होता है, हमारा जो स्टीयरिंग फैसिलिटी, स्टीयरिंग मैकेनिज्म क्या होता है उसमें फिट होता है और उसी के थ्रू क्या करता है हमारा जो व्हीकल है वो ड्राइव होता है या रन होता है। और एज वेल एज क्या करता है, जो फ्रंट आपका जो एक्सल है वो हमारा जो सॉक्स होता है, ठीक है, जो शॉक एब्जॉर्ब हो रहा है उसको क्या करता है वो जो रोड वेरिएशंस के कारण उसको शॉक को एब्जॉर्ब करने के लिए भी हेल्प करता है। और वही जैसे मैंने बताया कि जो Front Axle होते हैं जनरली क्या होता है वो डेड एक्सल्स होते हैं, लेकिन कुछ जो कार्स होते हैं उसमें वो लाइव एक्सल्स भी होते हैं। अब Front Axle के बारे में हम लोग देखते हैं तो फ्रंट जो व्हील्स हैं, फ्रंट व्हील क्या होते हैं व्हीकल का, जो आपके क्या करते हैं Front Axle में वो माउंट होता है, उसमें क्या होता है वो रोटेट होता है, ठीक है। कैसे रोटेट होगा, तो जो Front Axle है, Front Axle एक्सल में क्या होता है, जो शाफ्ट है, ठीक है, उसमें क्या होता है हाउसिंग्स लगे होते हैं, एक्सल हाउसिंग। एक्सल हाउसिंग के अंदर हमारे जो शाफ्ट होते हैं और वो शाफ्ट होते अंदर क्या होता है माउंट होते हैं, रोटेट होते हैं, ठीक है। तो ये जो क्या वेट वो करते हैं, तो it supports the weight of front part of the vehicle. तो इसके जो फंक्शंस हैं, तो सबसे पहले क्या करता है ये हमारा जो है वेट ऑफ द व्हीकल को क्या करता है, सपोर्ट करता है, और ये स्टीयरिंग सिस्टम को या स्टीयरिंग फैसिलिटी को प्रोवाइड करता है। साथ ही साथ क्या करता है, ये जो शॉक ऑब्जॉर्ब्स है उसको भी एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। और साथ ही साथ क्या करता है, ये जो वेट ऑफ द व्हीकल को क्या करता है, ट्रांसमिट करता है through the spring to the front wheels. साथ ही साथ क्या होता है, ये ब्रेकिंग टॉर्क जो होता है ऑफ द व्हील उसको भी क्या करता है, ये एब्जॉर्ब करता है। ठीक, अब हम लोग डिस्कस करते हैं, ये हो गया Front Axle के बारे में। अब Front Axle कितने टाइप के होते हैं, तो Front Axle जो है उसको मेनली टू टाइप्स में डिवाइड किया गया है। एक है हमारा लाइव एक्सल और नेक्स्ट हमारा डेड एक्सल। ठीक है, अब लाइव और डेड एक्सल क्यों बोला जाता है इसको, तो लाइव और डेड एक्सल का मीन्स है कि लाइव एक्सल मीन्स होता है वहां पे हमारा जो है, ठीक है, रिसीव क्या होता है, receive the power from the gear box through the engine. तो इंजन से जो भी पावर हो रहा है transmit through the gear box, propeller shaft के होते हुए, हमारा गियर बॉक्स से प्रोपेलर शाफ्ट, फिर यूनिवर्सल जो जॉइंट डिफरेंशियल के होते हुए क्या करेगा, या डिफरेंशियल नहीं भी बोलते अपन, तो मेन इसमें क्या होता है, डायरेक्टली क्या होता है, पावर जो है ट्रांसमिट होता है लाइव एक्सल जो होते हैं उसमें। और डेड एक्सल उसको बोला जाता है जो क्या होता है, डू डू नॉट रोटेट, उसमें क्या होता है, पावर जो है सप्लाई नहीं होते हैं और वो इंजन से कनेक्ट नहीं होते हैं। तो उसको हम लोग बोल सकते हैं डेड एक्सल को will not have any connection with the engine and no power is transmitted through this axle, that is dead axle. और जो डेड एक्सल होता है वो क्या होता है, सफिशिएंट रिजिडिटी होता है, वो रिजिड होता है। और साथ ही साथ क्या होता है, जो डेड एक्सल होते हैं उसमें इतना स्ट्रेंथ होता है कि वो वेट को क्या कर सकते हैं, कैरी कर सके। तो ये हो गया लाइव एक्सल और डेड एक्सल के बारे में। अब हम लोग डिस्कशन करते हैं Front Axle कंस्ट्रक्शन। तो जो Front Axle कंस्ट्रक्शन में क्या क्या होते हैं, उसके कौन कौन से पार्ट्स है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो जो Front Axle है उसमें मेनली हमारा जो कंपोनेंट्स होते हैं वो होते हैं आपका एक्सल बीम और stub axle, king pin, track rod, ये होता है उसके कंपोनेंट्स आप Front Axle हैं। तो अब जो Front Axle होते हैं जनरली क्या होते हैं, I section के होते हैं। I section के क्यों होते हैं वो, तो क्योंकि उसमें क्या होता है, जो बेंडिंग, ठीक है, टॉर्सन और बेंडिंग को क्या करने के लिए, आ, कैरी करने के लिए, जो टॉर्सन या बेंडिंग जो जनरेट हो रहा है व्हीकल में उसको कैरी करने के लिए, और सेंटर ऑफ ग्रेविटी को, सेंटर ऑफ ग्रेविटी भी वहाँ पे क्या होता है, हमारा less amount of centre of gravity maintain करने के लिए हम जनरली उसको I section का बनाते हैं। तो जो उसका सेंटर पॉइंट होता है जो बीम का, वो I section का होता है, और जो साइड में होते हैं वो क्या होता है, या जो सेक्शन होता है वो सर्कुलर सेक्शन या फिर एलिप्टिकल जो शेप का भी होता है उसके एंड्स।
और ये क्या होता है, फोर्ज्ड जो एलॉय फोर्ज्ड स्टील का ये बना होता है। क्यों बनाया जाता है? ताकि इसको रिजिडिटी और स्ट्रेंथ जो प्रॉपरली इसको प्रॉपरली मेंटेन करे। रिजिड होना जरूरी है और स्ट्रेंथ होना जरूरी है। अब लोडिंग, कौन कौन से लोड आएगा Front Axle में? तो जो Front Axle जैसा कि मैं बताया था उसमें आपका बेंडिंग एंड शियर स्ट्रेस क्या होगा, ऑकर होगा, लगेगा, ठीक है, क्योंकि वेट के कारण। तो अब जो अगर हमारा जो व्हीकल है वो स्टैटिक कंडीशन में है, तो जब स्टैटिक कंडीशन में होगा तो क्या हो जाएगा भाई, वर्टिकली अपवर्ड जो क्या होगा, मतलब वर्टिकली उसमें क्या होगा, फोर्स लगेगा अगर स्टैटिक कंडीशन में है तो डाउनवर्ड जो है, और इस कारण क्या होगा, जो वर्टिकली डाउनवर्ड होगा at the centre of the spring pads, वहां पे उसका लोड आएगा। और साथ ही साथ दो जो वर्टिकल वर्टिकल बेंडिंग मोमेंट भी वहां पे क्या होगा, कॉज होगा, ठीक। तो इस कारण ये जो डिफरेंट हैं लोड्स हैं ये ऑकर होते हैं किसमें, हमारे Front Axle में। अब Front Axle जो यूजुअली किसके बने होते हैं, ड्रॉप फोर्ज स्टील के बने होते हैं, जिसमें क्या होता है हमारा 0.4 परसेंट कार्बन स्टील होता है और 1 टू 3 परसेंट हमारा निकल स्टील लगे होते हैं। और अब इसका जो शेप होता है वो down swept at the centre portion होता है। क्यों क्या होता है, जो शेप होता है डाउन स्वेप्ट होता है सेंटर पोजीशन पे, क्यों? क्योंकि हमारा जो लो चेचिस वेट के कारण, हमारा जो चेचिस का जो वेट आ रहा है उसको हम लो करने के लिए और ग्रेविटी को सेंटर ऑफ ग्रेविटी प्रोवाइड करने के लिए उसको ऐसा बनाया जाता है कि वो वहाँ पे डाउन स्वेप्ट रहते हैं, ठीक है। अब हम लोग डिस्कस करते हैं स्टब एक्सल। तो स्टब एक्सल क्या होते हैं, तो जो स्टब एक्सल में क्या होता है हमारा Front Axle से कनेक्टेड होता है। तो जो फ्रंट व्हील्स हैं, ठीक है, Front Axle के जो फ्रंट व्हील्स हैं वो किसमें माउंटेड होते हैं, एक्स, स्टब एक्सल में माउंटेड होते हैं, और which are connected to the front axle by means of king pin. तो किंग पिन के थ्रू क्या होता है, जो है कनेक्टेड होता है। और इसके मटेरियल्स क्या है, तो ये है थ्री परसेंट इसमें आपका निकल स्टील एंड एलॉय लगे होते हैं, एलॉय स्टील, और ये क्रोमियम एंड मोलिब्डेनम के बने होते हैं। तो हमारे जो स्टब एक्सल्स होते हैं, अब इसको कौन से मेथड से बनाया जाता है, तो इसको हम लोग फोर्जिंग के जो मेथड से से बनाया जाता है, जिसमें आपको और हमारा जो फॉस्फर ब्रॉन्ज बूसेस क्या होते हैं, फिट होते हैं कहाँ पे, फोर्क एंड में ऑफ the axle. जो एक्सल है, जो फोर्क एंड होते हैं वहां पे जो बूसेस होते हैं वो फॉस्फर ब्रॉन्ज का बना होता है।
और वो क्यों प्रोवाइड किया जाता है? To provide a bearing surface, किसके लिए? किंग पिन के लिए। अब हमारा जो स्टब एक्सल्स है वो फोर टाइप के होते हैं, ठीक है, जिसमें फर्स्ट हमारा इलियट टाइप, नेक्स्ट है रिवर्स्ड इलियट टाइप, फिर है लेमोइन टाइप और रिवर्स्ड लेमोइन टाइप। तो इसमें क्या चेंजेस है? तो जो इलियट टाइप है, तो इलियट टाइप में क्या होता है, आ, ये Front Axle से अटैच्ड होता है by placing in the yoke end, yoke end से वो कनेक्टेड होते हैं, किंग पिन से कनेक्टेड होते हैं थ्रू the quarter joint. वहाँ पे क्वार्टर जॉइंट होता है और योक दोनों जो योक एंड के बीच में हमारा जो स्टब एक्सल जो है फिट होता है, ठीक है। और किंग पिन के थ्रू जो थ्रस्ट वाटर है, किंग पिन और हमारा जो स्टब एक्सल के बीच में थ्रस्ट वॉशर लगे रहते हैं। जो रिवर्स इलियट होता है जस्ट इसका अपोजिट होता है। इसमें क्या होता है, हमारा जो स्टब एक्सल है वो मेन एक्सल जो है Front Axle स्टब एक्सल के अंदर फिट होता है, जस्ट अपोजिट टू इलियट। और नेक्स्ट हमारे पास जो स्टब एक्सल है वो है लेमोइन और रिवर्स लेमोइन। तो लेमोइन में क्या होता है, हमारा जो Front Axle है, Front Axle क्या होता है, L L shape, L type या एल शेप स्पेंडल से क्या होता है, अटैच्ड होता है। और ये जनरली हमारे जो ट्रैक्टर्स में यूज होते हैं, ये वाला जो है लेमोइन जो है स्टब एक्सल्स।